Construction Site को हरे कपड़े से ही क्यों ढका जाता है? और आज आप उस कंट्री के बारे में जानने वाले हैं जिसमें समोसा ही बैन है। साथ ही साथ आज आप एक ऐसा फिनोमेना भी देखने वाले हैं जिसे सिर्फ स्पेस से ही देखा जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अमेजिंग अध्याय को।
Fact number 23.
दोस्तों, आपने प्रेजेंट डेट में पायलट्स को ट्रेनिंग देने के लिए बनाए जाने वाले कुछ इस तरीके के एयरप्लेन सिमुलेटर्स को तो जरूर देखा होगा, लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि पुराने समय में जब इतनी ज्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी नहीं हुआ करती थी तो उस समय किन तरीके के सिमुलेटर्स को बनाया जाता था? दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो Video क्लिप दिख रही है उसमें साल 1929 के आसपास बनाए जाने वाले एयरप्लेन सिमुलेटर्स को दिखाया जा रहा है, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर से यह देख सकते हैं कि उस समय पायलट्स को प्लेन उड़ाने की ट्रेनिंग किस तरीके से दी जाती थी और वास्तव में यह टेक्नोलॉजी अपने आप में लाजवाब जरूर थी।
Fact number 22.
दोस्तों, इस सीरीज में मैंने आपको कुछ इस तरीके की लाइटनिंग स्प्राइट को दिखाया था जिसमें आकाशीय बिजली पानी की छींटों की तरह ऊपर से पृथ्वी की तरफ नीचे गिरती है। लेकिन क्या आपको पता है कि यह फिनोमेना सिर्फ यहीं तक ही सीमित नहीं है। असल में दोस्तों, बेहद ही रेयर सिचुएशन में यह लाइटनिंग स्प्राइट पृथ्वी की तरफ नीचे गिरने की बजाय कुछ इस तरीके से उल्टी डायरेक्शन में स्पेस की तरफ भी रिलीज होती है, जिसको कि ब्लू जेट स्प्राइट के नाम से जाना जाता है और इसको सिर्फ स्पेस से या फिर आईएसएस से देखा जा सकता है। एंड बिलीव मी, ये फिनोमेना काफी ज्यादा रेयर होता है। अमेजिंग।
Fact number 21.
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि जब भी किसी भी बच्चे का जन्म होता है तो उसके अंदर नंबर ऑफ बोन्स 300 होती हैं, लेकिन समय के साथ जैसे जैसे उसकी बॉडी ग्रो करती जाती है वो बोन्स आपस में कनेक्ट होकर सिर्फ 206 ही रह जाती हैं। तो ये तो बात हो गई ज्ञान की, अब बात करते हैं इसके प्रूफ की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो एमआरआई दिख रहा है वो एक न्यू बॉर्न बेबी से एक एडल्ट में कन्वर्ट हुए इंसान का टाइम लैप्स एमआरआई है, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर से ये देख सकते हैं कि कैसे समय के साथ हमारी बोन्स एक दूसरे से कनेक्ट करके अपनी क्वांटिटी को हमारी बॉडी में कम करती हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि आज आपने आपकी ही बॉडी की एक बेहद ही रेयर Video क्लिप को तो जरूर देखा है।
Fact number 20.
क्या आपको पता है कि एक रिपोर्ट के अनुसार हर देश में हर दिन बहुत बड़े अमाउंट में इलेक्ट्रिसिटी सिर्फ और सिर्फ एयरपोर्ट पर मौजूद लोगों के द्वारा अपने लैपटॉप या फिर सेल फोन को चार्ज करने में ही कंज्यूम हो जाती है। लेकिन क्या आपको पता है कि सारी परेशानी को दूर करते हुए बेल्जियम एक बेहद ही यूनिक इनिशिएटिव के साथ दुनिया के सामने आया है, जहां पर दोस्तों उन्होंने ब्रुसेल्स एयरपोर्ट पर कुछ इस तरीके की इलेक्ट्रिसिटी जनरेटिंग साइकिल्स को इंस्टॉल किया है। और अगर आपको यहां पर अपना लैपटॉप या फिर फोन को चार्ज करना है तो उसके लिए आपको कुछ इस तरीके से साइकिलिंग करनी पड़ती है और वास्तव में यह चीज इंप्रेसिव है।
Fact number 19.
क्या समोसे जैसा टेस्टी स्नैक किसी कंट्री में बैन हो सकता है? सुनने में काफी ज्यादा अजीब है ना, लेकिन ये सच है। असल में दोस्तों बहुत ही कम लोगों को यह मालूम होगा, लेकिन साल 2011 से ही सोमालिया नाम की कंट्री में समोसा पूरे ही तरीके से बैन है, क्योंकि इस कंट्री के एक धार्मिक ग्रुप के अनुसार उनके इस पवित्र सिंबल की शेप काफी हद तक समोसे से मिलती जुलती है, जिसके चलते हुए अपने इस सिंबल की पवित्रता को बनाए रखने के लिए साल 2011 से ही इस कंट्री ने समोसे को पूरे ही तरीके से बैन कर रखा है।
Strange but true.
Fact number 18.
क्या आपको पता है कि वर्ल्ड वॉर सेकंड में बढ़त को हासिल करने के लिए यूके के द्वारा एक बेहद ही यूनिक वेल बाइक को भी बनाकर तैयार किया गया था, जिसको कि कुछ इस तरीके से एक मेटल कंटेनर में बंद करके प्लेन्स के थ्रू वॉर ग्राउंड्स में ड्रॉप किया जाता था, जिसके बाद सोल्जर्स कुछ इस तरीके से इस कंटेनर को खोलकर इस बाइक का इस्तेमाल करते हुए काफी जल्दी एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाया करते थे। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि उस समय सिंपल सी फोल्डेबल बाइक ने यूके को और देशों की तुलना में काफी ज्यादा बढ़त भी हासिल करा दी थी। Strange but true.
Fact number 17.
दोस्तों आपने कुछ इस तरीके की वाटर स्क्रीन्स को तो जरूर देखा होगा, जिसमें पानी को फाउंटेन की मदद से थ्रो करके उनके ऊपर लाइट्स की मदद से कुछ इस तरीके के डिस्प्लेस को चलाया जाता है। लेकिन क्या आपने इस दुनिया की अभी तक की सबसे बड़ी वाटर स्क्रीन को देखा है? दोस्तों अभी एक स्क्रीन पर आपको जो Video क्लिप दिख रही है उसमें आप इस पूरी दुनिया की अभी तक की सबसे बड़ी वाटर स्क्रीन को देख सकते हैं, जिसको कि साल 2017 में दुबई में बनाकर तैयार किया गया था। और ये चीज वास्तव में काफी ज्यादा खूबसूरत और इंप्रेसिव है, जहां पर रनिंग वाटर के ऊपर कुछ इस तरीके की एनिमेशंस को चलाया गया था। तो आप ये कह सकते हैं कि अभी अभी आपने कुछ बेहद ही लाजवाब तो जरूर देखा है।
Fact number 16.
दोस्तों आपने भी इस चीज को नोटिस तो जरूर किया होगा कि जो हमारे पेड़ होते हैं उनके तने के ऊपर अक्सर कुछ इस तरीके के अजीब से उभार आ जाते हैं, और हम में से बहुत से लोगों को लगता है कि ये चीज पेड़ का ही एक पार्ट है, लेकिन क्या आपको पता है कि 90% केसेस में यह हिस्सा पेड़ का होता ही नहीं है। मिलिए स्टेमोनिटिस सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म से, जो कि किसी भी पेड़ के तने के ऊपर कुछ इस तरीके से सिर्फ 2 से 3 दिन के अंदर ही ग्रो हो जाता है। अमेजिंग बात यह है दोस्तों कि जब इस ऑर्गेनिज्म को काटा जाता है तो ये अंदर से बिल्कुल ही एक लकड़ी की तरह ही निकलता है, और यही वो कारण है जिसके चलते हुए लोगों को अक्सर ये भ्रम होता है कि ये कोई ऑर्गेनिज्म नहीं बल्कि पेड़ की ही लकड़ी हो। लेकिन इसकी असली हकीकत क्या है अब आप ये जानते हैं।
Fact number 15.
दूसरी सीरीज में मैंने आपको बायोलुमिनेसेंस केमिकल के बारे में बताया था, जो कि सी एनिमल्स के द्वारा पानी के अंदर कुछ इस तरीके से रिलीज किया जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि जब ये केमिकल एक जगह पर काफी बड़े अमाउंट में इकट्ठा हो जाता है एंड फॉर्चुनेटली उस जगह पर बारिश हो जाती है तो नजारा देखने लायक होता है। दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको वही बायोलुमिनेसेंस केमिकल बारिश के कांटेक्ट में आकर चमकता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसमें आप ये भी साफ तौर से ये देख सकते हैं कि कैसे बारिश के कांटेक्ट में आने के बाद ये केमिकल कितने खूबसूरत अंदाज में ग्लो करने लगता है, और वास्तव में ये नजारा अद्भुत है।
Fact number 14.
क्या आपको पता है कि साल 1999 से लेकर साल 2010 तक फिनलैंड में सोना नाम की भी चैंपियनशिप को आयोजित किया जाता था, जिसमें कॉम्पिटिटर्स को कुछ इस तरीके से एक ग्लास रूम में बैठाकर उसके टेम्परेचर को हर मिनट इंक्रीज किया जाता था। एंड इन the last जो भी कॉम्पिटिटर सबसे ज्यादा लंबे समय तक हाई टेम्परेचर को सहन करते हुए इस रूम में बैठा रहता था, उसे इस चैंपियनशिप का अल्टीमेट विनर भी घोषित कर दिया जाता था। लेकिन क्योंकि इस चैंपियनशिप की वजह से हर साल लोगों को काफी ज्यादा सीरियस स्किन डिसऑर्डर्स होने लगे, तो आगे चलकर इस चैंपियनशिप को पूरे ही तरीके से बंद कर दिया गया। तो आप ये कह सकते हैं कि आज आपने इतिहास की एक बेहद ही अजीब चैंपियनशिप को तो जरूर देखा है।
Fact number 13.
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हमारा हार्ट रुक रुक कर ब्लड को पंप करता है और इसी कारण हमें हमारी बॉडी के अलग अलग पार्ट्स में ब्लड पल्सेस के रूप में बहता हुआ महसूस होता है। लेकिन क्या कभी आपने इसी ब्लड पुशिंग या फिर कार्डियक साइकिल की वजह से हमारे ब्रेन में होने वाले मूवमेंट को अपनी आंखों से देखा है? दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो मूविंग एमआरआई दिख रहा है उसमें इसी पुशिंग के द्वारा जनरेट होने वाले ब्रेन मूवमेंट को दिखाया जा रहा है, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर से यह देख सकते हैं कि जब हमारा ब्लड ब्रेन में पहुंचता है तो हमारे ब्रेन में इसी कार्डियक साइकिल की वजह से किस तरीके की हलचल होती है। तो आज आपने उस चीज को तो जरूर देखा है जिसे अभी तक आपने सिर्फ महसूस किया था।
Fact number 12.
दोस्तों आपने बहुत सारी मूवीज में काफी साल पहले मरे हुए किसी भी इंसान या फिर एनिमल को मेडिकल science की मदद से जिंदा होते हुए तो जरूर देखा होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि ये चीज अब मूवीज से निकलकर असली जिंदगी में भी दस्तक दे चुकी है। मिलिए एलिजाबेथ एन से, जो कि एक ब्लैक फुटेड फेरल एनिमल है। लेकिन यहां पर सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात यह है दोस्तों कि ये एलिजाबेथ एन आज से 30 साल पहले ही मर चुकी थी, जिसे अभी हाल ही में यूएसए के रिसर्चर्स के द्वारा इसके प्रिजर्व्ड सेल की मदद से दोबारा से इसके क्लोन को बनाकर इसको एक नया जीवन दिया गया है। मतलब कि जो हम सोचते थे कि किसी भी इंसान के मर जाने के बाद उसके क्लोन को बनाकर दोबारा से उसे एक तरीके से जिंदा किया जा सकता है, अब वो असली हकीकत बन चुका है। एंड नो डाउट आगे आने वाले समय में ये टेक्नोलॉजी एक नया कीर्तिमान जरूर रचेगी।
Fact number 11.
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि किसी भी इंसान के शरीर के अंदर कैंसर काफी तेज स्पीड के साथ फैलता है। असल में दोस्तों ऐसा सिर्फ इसलिए होता है क्योंकि कैंसर के सेल हमारी बॉडी के अंदर काफी तेज स्पीड के साथ डिवाइड होकर एक दूसरे से कनेक्ट करके अपनी लेंथ और क्वांटिटी को बढ़ाते हैं। तो ये तो बात हो गई इनके पैटर्न की। अब बात करते हैं कुछ रेयर वीडियो क्लिप की। दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो वीडियो क्लिप दिख रही है उसमें एक ह्यूमन बॉडी के द्वारा कैंसर सेल्स को डिवाइड होकर एक दूसरे से कनेक्ट करके अपनी लेंथ और क्वांटिटी को रैपिडली बढ़ाता हुआ दिखाया जा रहा है, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर से ये देख सकते हैं कि कैसे चंद ही दिनों में ये सेल्स हमारी बॉडी के बहुत बड़े पार्ट को इन्फेक्ट कर देते हैं और वास्तव में ये चीज रूह कपा देती है।
Fact number 10.
क्या आपको पता है कि साल 1984 में लंदन की जेटेक कंपनी के द्वारा एक बेहद ही अमेजिंग डिसअपियरिंग कार डोर्स को भी बनाकर तैयार किया गया था, जो कि एक विंडो के ग्लास की तरह कुछ इस तरीके से ओपन होते थे। और ये डिजाइन कितना ज्यादा इंप्रेसिव था इस बात का अंदाजा आप सिर्फ इसी चीज से लगा सकते हैं कि साल 1987 से लेकर साल 1990 के बीच बहुत सी बीएमडब्ल्यू कार्स में हमें इसी तरीके के डोर्स देखने को भी मिले थे। बट अनफॉर्चुनेटली क्योंकि इनकी वजह से किसी भी कार के गैस या फिर पेट्रोल टैंक को काफी ज्यादा छोटा करना पड़ता था, तो आगे चलकर इस टेक्नोलॉजी को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया, वरना शायद आज भी हमारे कार के डोर कुछ इसी तरीके से खुल रहे होते।
Fact number 9.
दोस्तों आपने अक्सर टीवी शो में प्ले होने वाली इस प्री रिकॉर्डेड लाफ साउंड को तो जरूर सुना होगा।
और अगर आपने इस साउंड को सुना है तो आपने इस चीज को भी नोटिस तो जरूर किया होगा कि अमूमन सभी टीवी शोज के बैकग्राउंड में इसी लाफिंग साउंड का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आखिर इस साउंड को सबसे पहली बार कब, कहां और कैसे रिकॉर्ड किया गया था? असल में दोस्तों बहुत ही कम लोगों को यह मालूम होगा, लेकिन इस लाफिंग साउंड को सबसे पहली बार साल 1950 में यूके के इसी थिएटर के अंदर काफी बड़े स्केल पर माइक्स को लगाकर रिकॉर्ड किया गया था। और ये लाफिंग साउंड इतनी ज्यादा परफेक्ट थी कि प्रेजेंट डेट में आज भी बड़े-बड़े टीवी शोज में इसी प्री रिकॉर्डेड लाफिंग साउंड का इस्तेमाल किया जाता है। सच में अमेजिंग।
Fact number 8.
क्या आपको पता है कि छत्तीसगढ़ के राम नामी समाज के लोग एक बेहद ही यूनिक ट्रेडिशन को फॉलो करते हैं, जहां पर इस समाज में मौजूद सभी मेल और फीमेल पिछले काफी लंबे समय से कुछ इस तरीके से अपनी पूरी ही बॉडी के ऊपर राम नाम के शब्द को गुदवाते आ रहे हैं। असल में दोस्तों इन लोगों का कुछ ऐसा मानना है कि ऐसा करने से ये हर समय जब भी अपनी बॉडी या फिर अपने समाज के किसी दूसरे इंसान को देखते हैं तो उन्हें प्रभु श्री राम का स्मरण होता है। और यही वो कारण है जिसके चलते हुए यहाँ के लोग इस यूनिक से ट्रेडिशन को काफी बड़े स्केल पर फॉलो भी करते हैं।
Fact number 7.
क्या आपको पता है कि ऑस्ट्रेलिया में पाई जाने वाली स्टिंगलेस बीज अपने लार्वा को एयर या फिर एनिमीज से बचाने के लिए अपने हाइव को बेहद ही प्रोटेक्टेड लेयर और यूनिक स्फेरिकल शेप में बनाती हैं, और इसीलिए इनके हाइव को काफी ज्यादा अमेजिंग भी माना जाता है। तो ये तो बात हो गई ज्ञान की। अब बात करते हैं एक बेहद ही अमेजिंग वीडियो क्लिप की। दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो हाइव दिख रहा है वो स्टिंगलेस बीज का एक हाइव है, और इस वीडियो क्लिप में आप बेहद ही साफ तौर से ये देख सकते हैं कि कैसे ये बीज अपने लार्वा को प्रोटेक्ट करने के लिए अपने हाइव को एक मजबूत कागज जैसे शेल से कवर करती हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस शेल के नीचे ये अपने हाइव को कुछ इस तरीके से बेहद ही यूनिक स्फेरिकल शेप में भी बनाती हैं, जो वास्तव में लाजवाब है।
Fact number 6.
क्या आपको पता है कि टोक्यो में रहने वाले एक रिसर्चर जस्टिन के द्वारा कुछ इस तरीके के इमोजी वाले स्नेक्स को बनाया गया है, लेकिन आखिर एक इंसान ऐसा कैसे कर सकता है? असल में दोस्तों ये कोई आर्टिफिशियल पेंट या फिर केमिकल नहीं बल्कि नेचुरली डेवलप्ड स्किन पैटर्न है। असल में दोस्तों जस्टिन ने 10 साल की कड़ी मेहनत के बाद रिसेसिव म्यूटेशन प्रोसेस के थ्रू सांपों के डीएनए में चेंजेस करके उनकी बॉडी को कुछ इस तरीके का बना दिया है, जिसकी वजह से उनकी स्किन के ऊपर मन चाहे इमोजी को कुछ इस तरीके से डेवलप किया जा सकता है। और इसी कारण इन तरीके की सांपों की कीमत जापान में 5 से 6 लाख रुपए है। मतलब अब रिसर्चर्स किसी भी प्रकार की रिसर्च कर रहे हैं और लोग उनकी रिसर्च को काफी मोटी रकम पर खरीद भी रहे हैं। सच में अजीब।
Fact number 5.
क्या कोई एनिमल इतना ज्यादा इंटेलिजेंट हो सकता है कि वो किसी भी इंसान से ऐसे बात करे कि मानो वो कोई एनिमल नहीं बल्कि एक जीता जागता इंसान ही हो? मिलिए सैन फ्रांसिस्को की फीमेल गोरिल्ला कोको से, जो कि इस दुनिया की अभी तक की एकमात्र ऐसी फीमेल गोरिल्ला थी जो कि इंसानों से कुछ इस तरीके से 1000 से ज्यादा साइन लैंग्वेज के एक्शंस के थ्रू बात कर सकती थी। साथ ही साथ ये 2000 से ज्यादा इंग्लिश वर्ड्स को सुनकर उनका मतलब भी समझ सकती थी। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि लोगों को एक टीचर की तरह एक अच्छा इंसान बनने की नॉलेज भी देती थी। और वास्तव में यह चीज किसी अजूबे से कम नहीं है।
Fact number 4.
क्या आपको पता है कि काफी महंगी महंगी और लग्जरी कार बनाने वाली कंपनियों का मेन फोकस अपने कस्टमर्स की सेफ्टी होता है और उसी का ही जीता जागता एग्जांपल ऑडी A8 का साइड सेंसर है। असल में दोस्तों इस सेंसर की मदद से अगर आपकी कार पर कुछ इस तरीके से साइड से कोई भी व्हीकल या फिर ऑब्जेक्ट हिट करता है तो ये कार अपने पैसेंजर्स को सेव करने के लिए कुछ इस तरीके से हाइड्रोलिक्स का इस्तेमाल करते हुए अपनी हाइट को बढ़ाने के साथ साथ अपने विंडो के कांच को भी बंद कर लेती है। और यही वो कारण है जिसके चलते हुए इस कार को काफी ज्यादा अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है।
Fact number 3.
क्या आपको पता है कि साल 1985 में न्यू ऑर्लियंस के लाइफ गार्ड्स ने पूरे ही साल किसी भी व्यक्ति के डूबने से देहांत ना होने की खुशी में एक पार्टी को रखा, जिसमें करीब 200 लोगों को इनवाइट किया गया और पार्टी खत्म होने के बाद जब पूल की सफाई की गई तो उन्होंने पाया कि उसी पार्टी में एक इंसान का देहांत डूबने की वजह से हो गया था। मतलब जिस चीज के ना होने की खुशी में पार्टी को थ्रो किया गया था वही चीज उसी पार्टी में हो गई। वाह रे फूटी किस्मत।
Fact number 2.
दूसरे वाला fact करंट अफेयर की टच पर है। क्या आपको बताया कि अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश की 9 वर्षीय ऋत्विका एशिया की सबसे कम उम्र की ऐसी लड़की बन गई हैं जिन्होंने तंजानिया में माउंट किलिमंजारो को फतेह कर लिया है। सच में गर्व होता है इस नन्ही सी परी पर।
Fact number 1.
Construction Site को हरे कपड़े से ही क्यों ढका जाता है? असल में दोस्तों आपने भी इस चीज को नोटिस किया होगा कि ऑलमोस्ट सभी ऐसी बिल्डिंग्स जो अभी बन रही होती हैं उनको कुछ इस तरीके के हरे कपड़े से कवर्ड किया जाता है, लेकिन आखिर ऐसा क्यों किया जाता है? असल में दोस्तों इसके पीछे बहुत से कारण होते हैं, लेकिन कलर पर जाने से पहले हम इस बात को डिस्कस करेंगे कि आखिर इन बिल्डिंग्स को कवर किया ही क्यों जाता है। असल में दोस्तों सभी Construction Site पर बहुत बड़े अमाउंट में डस्ट उड़ती है, जिसकी वजह से आसपास की बिल्डिंग में रहने वाले लोगों या फिर सड़क पर चलने वाले व्हीकल्स को काफी ज्यादा परेशानी होती है। और यही वो पहला कारण है जिसकी वजह से इन बिल्डिंग्स को मैक्सिमम पॉसिबल एरिया से कवर किया जाता है, ताकि इनके अंदर की डस्ट इसी कपड़े या फिर नेट के अंदर ही रहे। बात अगर दूसरे कारण की की जाए तो वो है डिस्ट्रैक्शन को कम करना। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अगर कोई भी इंसान काफी ज्यादा ऊंचाई पर चढ़कर काम कर रहा है तो उस समय उसका डिस्ट्रैक्ट होना ना सिर्फ उसके लिए बल्कि उसके साथ काम करने वाले लोगों के लिए भी काफी ज्यादा खतरनाक हो सकता है। तो इस कारण भी इन बिल्डिंग्स को कवर किया जाता है ताकि वो वर्कर आसपास की बिल्डिंग या फिर सड़क पर किसी भी चीज को देखकर डिस्ट्रैक्ट ना हो जाए। बात अगर अगले कारण की की जाए तो वो है समय की बचत करना। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि अगर किसी जगह पर सिर्फ जेसीबी की खुदाई ही क्यों ना चल रही हो तब भी लोग बहुत बड़े अमाउंट में वहां पर खड़े होकर उसे निहारते रहते हैं, जिसके चलते हुए वर्कर्स का टाइम से काम खत्म कर पाना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। और बात अगर बड़े प्रोजेक्ट्स की की जाए तो यहां तो परेशानी भी काफी ज्यादा बड़ी हो जाती है, जिसके चलते हुए बाहरी लोगों के इंटरफेरेंस को रोकने के लिए भी कंस्ट्रक्टेड साइट को कवर किया जाता है। अब दोस्तों बात अगर हरे रंग की की जाए तो जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हरा कलर हमें दूर से ही नजर आता है, साथ ही साथ ये कलर रात में हल्की लाइट में भी काफी ज्यादा रिफ्लेक्ट होता है, जिसके चलते हुए बिल्डिंग्स को हरे कलर के कपड़े या फिर नेट से कवर किया जाता है। I hope दोस्तों आज की वीडियो आपको नॉलेजेबल लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को दिल खोलकर लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां भी मैं शॉर्ट शॉर्ट facts और बैक टाइम टू टाइम शेयर करता रहता हूं, जिसका लिंक आपको स्क्रीन पर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एक और फ्रेश कमाल वीडियो में आप सभी से दोबारा मुलाकात होगी दोस्तों। जय हिंद।